Ola Electric और Ather Energy Indian electric two wheeler industry में रिवोल्यूशन लाने वाली दो बड़ी कंपनीज। और Ola Electric की बात करूं तो वो मार्केट लीडर है पिछले कुछ महीनों से, और ather की भी बात करें तो बहुत बुरा नहीं कर रहा, वो भी टॉप फाइव में है। बट क्या आपको इन इलेक्ट्रिक स्कूटर मैन्युफैक्चरर्स का ट्रूथ पता है? नहीं पता तो वीडियो एंड तक देखना, क्योंकि आपकी आंखें खोलने वाला हूं मैं। इस वीडियो के थ्रू आपको पता चल जाएगा कि Ola Electric और ather Energy का हिस्ट्री क्या है, कौन कौन सी इलेक्ट्रिक स्कूटर उन्होंने मार्केट में लाई, उनका मार्केट का शेयर कितना है और अभी प्रेजेंटली क्या वो प्रॉफिट में है या लॉस में है। तो वीडियो एंड तक जरूर देखना। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकॉन भी दबा देना ताकि आपको इतने डिटेल वीडियोस हमेशा मिलते रहे। चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। यस दोस्तों, तो Ola Electric की बात करते हैं पहले। Ola Electric ने पंद्रह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च किया उनका, और जब उन्होंने इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च किया तो ola S one Pro सबके दिलों में छा गया, सबके दिमाग में छा गया, क्योंकि ola S one Pro तब तक एक सौ पैंतीस किलोमीटर का ट्रू रेंज देगा, बहुत ही तगड़ा एक सौ सोलह के एम पी एच का टॉप स्पीड देगा और तबाही कर देगा, ऐसा बोला गया था bhavesh agrawal जी की तरफ से। और हाँ, वैसा उन्होंने किया। Ola S one Pro electric scooter market में बहुत चला। उसके बाद में ola S one भी मार्केट में आया, और अभी अगर आप सिचुएशन देखो Ola Electric की तो लगभग पांच से सात इलेक्ट्रिक स्कूटर्स इनके मार्केट में अवेलेबल है। अलग अलग ब्रांड्स के अंदर इन्होंने पेनिट्रेशन किया। उनको पता था कि अगर इंडियन इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडस्ट्री में तबाही करना है तो ज्यादा हमें शुरुआत को इनोवेशन और रिसर्च में टाइम वेस्ट करना गलत होगा, इसलिए इन्होंने ईटरगो नाम का डच ब्रांड था वो सीधा उठा लिया। ईटरगो के बारे में बात करूं तो ईटरगो एम्स्टर्डम बेस्ड एक कंपनी थी जो ऑलरेडी इलेक्ट्रिक स्कूटर बना रही थी, और ये जो इलेक्ट्रिक स्कूटर था दो सौ चालीस किलोमीटर का रेंज देने वाला था। यह इलेक्ट्रिक स्कूटर पूरा ola ने कॉपी कर लिया, उनको अडॉप्ट कर लिया और अभी ईटरगो ola बन चुका है। बात करें Ola Electric की तो वो क्यों लोगों को लुभाया, क्योंकि Ola Electric ने बहुत ही एडवांस फीचर्स उनके इलेक्ट्रिक स्कूटर में दे दिए, जैसे कि म्यूजिक सिस्टम। कभी लोगों को लगा नहीं था कि गाड़ी चलाते समय उस गाड़ी में स्पीकर भी होंगे और वो गाड़ी में स्पीकर जब बजेंगे तो गाड़ी चलाते चलाते हम गाने भी सुन पाएंगे। दूसरा नेविगेशन, जिसमें आप गूगल मैप्स का इंटीग्रेशन कर सकते हो और आपको जो लोकेशन पे जाना है वहां पे डाल के इजीली जा सकते हो। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट, जो चार्जिंग एंजाइटी है वो भी Ola Electric ने कम कर दी, क्योंकि इन्होंने हाइपर चार्जिंग भी ला दिया। चौथी सबसे इंपॉर्टेंट बात, Ola Electric ने रेंज जो दिया वो बहुत ही तगड़े दिया। जब इन्होंने इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च किया तो कौन सा भी इलेक्ट्रिक स्कूटर कंपनी ऐसा नहीं था जो एक सौ पैंतीस किलोमीटर का रेंज दे रहा था। तो ये जो चार पांच पॉइंट्स थे Ola Electric ने बहुत ही अच्छी तरीके से इनका यूज करके मार्केट में तगड़ा पेनिट्रेशन किया। और आपको बता दूं तो Ola Electric अभी मार्केट लीडर है। आपको पता ही है bhavesh agrawal जी एक बहुत ही एग्रेसिव बिजनेसमैन है, और जो ola कैब्स है और ए एन आई टेक्नोलॉजीज है, इनके अंडर Ola Electric ब्रांड काम करता है। बट अभी है आंखें खोलने वाली बात, Ola Electric का प्रॉफिट कितना है पता है?
भाई कोई प्रॉफिट नहीं है। Ola Electric is in losses. अगर मैं आपको बताऊं, पूरा पढ़ाई करके यहां पे नोट किया है, let me tell you, financial year twenty twenty two में लगभग ola Electric ने seven eighty four point one five crore का लॉस सहन किया है। Seven eighty four point one five crore का लॉस ola Electric प्रॉफिट में बिल्कुल नहीं है। अगर बात करें ola अभी I P O plan कर रहा है, तो क्यों I P O plan कर रहा है? आपको पता है ना I P O क्या होता है, it is initial public offering. तो Ola Electric I P O plan कर रहा है क्योंकि they wants to fund, raise the fund so that ये जो लॉस आया है उनके सामने वो ओवरकम करके मिले। तो ये बहुत ही होशियार बंदा है bhavesh agrawal जी, और ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के एंड तक इनका जो I P O है लॉन्च हो जाएगा। बहुत सारे लोगों को लगेगा कि भाई इलेक्ट्रिक स्कूटर है, बहुत नाम कमाया है इन्होंने, मार्केटिंग पे इतना खर्चा किया है, हर बंदे को Ola Electric ऑलमोस्ट पता है, तो लोग इसको परचेज करने की कोशिश करेंगे and of course Ola Electric का I P O successful रहेगा ऐसा मुझे लगता है। बट इसका फायदा कंपनी को ज्यादा होगा, ना कि I P O लेने वालों का। This is my personal opinion, okay. क्योंकि बात यह है ना कि जितने लोग इनका I P O लोगे, इनका जो लॉस है वो रिकवर हो जाएगा। तो फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में ऑपरेटिंग लॉस कितना हुआ है अभी तक, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री जो फाइनेंशियल ईयर है ऑपरेटिंग लॉस कितना हुआ है, एक सौ छत्तीस मिलियन डॉलर्स का ऑपरेटिंग लॉस हुआ है Ola Electric का। और वो अगर रुपीस में अगर मैं बोलूं तो एक हज़ार एक सौ सोलह करोड़ का ऑपरेटिंग लॉस Ola Electric का हुआ है। और ये बहुत ही खतरनाक बात है कि E V two wheeler industry में ये मार्केट लीडर है Ola Electric, बट फिर भी इतने लॉसेस में जा रहे हैं क्योंकि भाई थोड़ा सा है ना फाइनेंस का इशू इलेक्ट्रिक व्हीकल में बहुत तगड़ा है, क्योंकि अभी भी बहुत सारी चीज़ों पे जो है हम फॉरेन इन्वेस्टर्स पे या फॉरेन मटेरियल्स पे डिपेंड है, जैसे बैटरी के सेल्स हो गए या जो भी सेमीकंडक्टर है। ऑफकोर्स इंडिया में इतना फास्ट सेमीकंडक्टर नहीं बनता और इलेक्ट्रिक व्हीकल में सेमीकंडक्टर बहुत सारा लगता है, तो वो हमें फॉरेन से ही लाना पड़ता है, यहाँ पे असेंबली होती है और वो बेचता है। तो यहाँ पे अगर आप देखो कि सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री फाइनेंशियल year में एक हज़ार करोड़ से भी ज्यादा Ola Electric लॉस में है और ये अगर इनको रिकवर करना है तो ये इसका I P O लेके आने वाले हैं। गाइस अभी तक वीडियो देखा तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि इतने डिटेल वीडियोस मैं हमेशा देते रहता हूं। वो जो बेल आइकॉन है ना वो ऑल नोटिफिकेशंस के लिए ऑल कर दो, ऑन कर दो। दूसरी बात, अभी Ola Electric के स्कूटर्स कौन कौन से अवेलेबल है उसके लिए मैं क्या करूंगा, आपको सीधा मैं मेरे डेस्कटॉप पे लेके जाऊंगा और जल्दी से दिखाऊंगा कि Ola Electric ने इतने सारे स्कूटर्स मार्केट में लाए हैं, इतने सारे सेल्स भी हो रहे हैं, फिर भी वो लॉसेस में है। तो चलिए डेस्कटॉप पे जाते हैं।
हाँ दोस्तों, तो हमारे सामने दिख रहा है ये जो न्यूज़ है, Ola Electric faces revenue shortfall of rupees rupees नहीं भाई डॉलर्स में चलता है सब, हम तो रुपीस में बात कर रहे हैं।
एक सौ छत्तीस मिलियन डॉलर्स का loss financial year twenty twenty three में हुआ है और ये लगभग बन जाता है एक हज़ार ग्यारह करोड़ एक हज़ार सौ करोड़ से भी ज़्यादा रुपए का। बट ola Electric की इलेक्ट्रिक स्कूटर्स कौन सी है ये जानना इंपॉर्टेंट है। Ola Electric इतना अच्छा काम क्यों कर पा रहा है? क्योंकि उनके पास अभी प्रोमिनेंटली तीन इलेक्ट्रिक स्कूटर्स है। Ola S one Pro Gen two है, ola S one Air है और ola S one X है। Ola S one X जो है उसमें तीन मॉडल्स आ जाते हैं। मैं आपको सीधा इसमें दिखाने वाला हूं क्योंकि ऑलरेडी मैंने इसके ऊपर डिटेल वीडियोस दूसरी बनाई है। इसके बाद में हमें ather की भी बात करनी है तो ज़्यादा टाइम मैं इसके ऊपर नहीं दूंगा कि कौन सी कौन सी इलेक्ट्रिक स्कूटर्स है, बट आपको एक ओवरव्यू मैं जरूर दे दूंगा। Ola S one Pro electric scooter Gen two जो है one lakh forty eight thousand को मिल जाता है। उसमें आपको वन नाइन्टी फाइव किलोमीटर्स का A R I certified range मिल जाता है, फोर किलोवाट our का बैटरी पैक है, वन ट्वेंटी के एम पी एच का टॉप स्पीड है। Ola S one Air की बात करें तो इसमें भी आपको बहुत ही तगड़े फीचर्स, सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो Ola S one Pro में है। सिर्फ इसमें आपको हाइपर मोड नहीं मिलता। तीन किलोवाट our का बैटरी पैक है, वन फिफ्टी वन किलोमीटर का रेंज है, नाइंटी के एम पी एच का टॉप स्पीड है। Ola Electric खासियत यह है कि ये बहुत जल्दी जबरदस्त इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च कर देते हैं। लॉन्च इवेंट के बाद बहुत सारे ये उठाते हैं बुकिंग्स, और बुकिंग्स उठाते हैं तो बहुत सारा पैसा इनके पास आ जाता है, बहुत सारे बुकिंग ऑर्डर्स इनके पास आ जाते हैं। तो क्या होता है, इन्वेस्टर्स भी इनके ऊपर और इन्वेस्ट करने की हमेशा कोशिश करते हैं और ये ब्रांड बड़ा बड़ा हो जाता है, बट फिर भी लॉसेस में ही है। कौन सा भी इलेक्ट्रिक टू व्हीलर ब्रांड मुझे नहीं लगता अभी प्रॉफिट में होगा, excluding T V S motor company and Bajaj Auto, because T V S and Bajaj Auto इनके बाकी के भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं तो शायद ये लॉसेस में ना हो। बट ather, ola, ये सारी कंपनीज लॉसेस में चल रही है। तीस का इनका प्रोडक्ट्स है ओला एक्स वन एक्स, ये तीन वर्जन्स में आता है, Ola S one X two kilowatt hour, three kilowatt hour and Ola S one X plus. बात करें तो यहाँ पे भी आपको सारे फीचर्स उसके दिख जाएंगे। तो Ola Electric की मार्केटिंग स्ट्रेटजी, Ola Electric के जो इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्चिंग का वे है, इनका जो मार्केटिंग है, जिस तरह से ये इनके प्रोडक्ट को दिखाते हैं, शोकेस करते हैं, मार्केट करते हैं, बहुत सारे लोग इनका बुकिंग करते हैं और फिर भी Ola Electric losses में है। Ola S one Pro जो है जेन टू वो सीधा आपके सामने आपको दिख रहा है, बहुत अच्छे अच्छे फीचर्स में आ जाता है। जो जो प्रॉब्लम्स Ola Electric ने फेस किए थे अभी तक वो सारे इसमें हटा दिए गए। जैसे इसको फ्लैट फुटबोर्ड दिया गया है, यहाँ पे आपको आगे ड्यूअल सस्पेंशन दिख रहा है, आपको बहुत ही तगड़ा ग्रैब रेल मिल रहा है और इसका बूट स्पेस थर्टी फोर लीटर्स का मेंटेन किया है। पहले थर्टी सिक्स था, now it is thirty four. If you talk about Ola S one Air तो ये इनका पहला रिवोल्यूशनरी प्रोडक्ट था जिसके अंदर इन्होंने बताया था कि ये फ्लैट फुटबोर्ड लेके आ रहे हैं and along with that they are having front dual suspension, और इसको ही रेप्लिकेट करके अभी वो Ola S one Pro Gen two में भी कर दिया गया है। Ola S one Air जो है उसकी price one lakh twenty thousand है और अगर आप फुल स्पेसिफिकेशन देखो तो मैं आपको वो दिखा रहा हूं। तो Ola S one Air में नाइंटी के एम पी एच का टॉप स्पीड मिल जाता है, वन फिफ्टी वन किलोमीटर का एयर एयर सर्टिफाइड रेंज है, ट्रू रेंज लगभग वन ट्वेंटी फाइव किलोमीटर तक का मिल जाएगा, थर्टी फोर लीटर का बूट स्पेस है एंड हंड्रेड किलोमीटर का इसमें ट्रू रेंज मिलेगा नॉर्मल मोड में। बात करें बाकी के चीज़ों की तो इसमें टच स्क्रीन डिस्प्ले मिलेगा, सारे फीचर्स मिल जाएंगे, मूव ओ एस फोर अपडेट में जो कुछ है वो सारे फीचर्स मिल जाएंगे। सिर्फ इसमें आपको क्या नहीं मिलेगा तो ऑफकोर्स इसमें हाइपर मोड नहीं मिलेगा। And if you talk about the charging time also, इसमें सेम सात सौ पचास वाट का चार्जर है, बट गाइज इसमें आपको कुछ कुछ फीचर्स की कमियां दिखने को मिलेगी, वो कौन सा है वो भी बता देता हूं। गाइज अभी तक वीडियो देखा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तो इसमें सारे फीचर्स मिल जाएंगे, सिर्फ क्या नहीं मिलेगा, हाइपर मोड नहीं मिलेगा, और क्या नहीं मिलेगा, सब मिलेगा भाई, क्रूज कंट्रोल भी मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। जब मैं बात करता हूँ ola S one x की, सपोज मैं यहाँ पे Ola S one X select करता हूँ, सपोज तीन किलो वाट our का Ola S one X select किया, तो ola S one air और ola S one x में क्या डिफरेंस है, इसमें चार्जर का डिफरेंस है, जो कि यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ola S one x में आपको सात सौ पचास वाट का चार्जर नहीं मिलता, पाँच सौ वाट का चार्जर मिलता है, तो उससे चार्जिंग टाइम ये साढ़े साढ़े छः घंटे का हो जाता है। और बाकी फीचर्स की बात करें तो ola S one x में आपको फिजिकल की मिलेगा, जो डिस्प्ले है वो टच स्क्रीन नहीं मिलेगा। इसमें आपको side stand alert, eco mode, sports mode मिल जाएगा, बट बाकी की स्मार्ट फीचर्स कुछ भी नहीं मिलेंगे। उसमें ओ टी ए अपडेट्स नहीं मिलेंगे, म्यूजिक नहीं मिलेगा, रिमोट लुक जो बूट अनलॉक है वो नहीं मिलेगा, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं मिलेगी, प्रिडिक्टिव मेंटेनेंस, क्रूज कंट्रोल कुछ नहीं मिलेगा। अगर आपको फीचर्स चाहिए तो आप Ola S one X plus के साथ जा सकते हो, जिसमें आपको सारे फीचर्स जो ola S one air में है वो मिल जाएंगे, सिर्फ म्यूजिक नहीं मिलेगा। तो ये बात हो गई ola Electric की। अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं कि ather का क्या हो रहा है। तो अगर आप देखो तो ather के बारे में भी सेम चीज़ चल रही है कि ather energy के लॉसेस जो है वो बहुत बढ़ चुके हैं। रेवेन्यू जंप हुआ है, रेवेन्यू फाइव पॉइंट एक्स हुआ है, मतलब फाइव पॉइंट वन एक्स, मतलब पाँच गुना रेवेन्यू बढ़ चुका है, बट लॉसेस जो है वो फिर भी बढ़ रहे हैं। As you can see, Ather reported rupees three forty four crore for uh, of loss for financial year twenty twenty-two. Meanwhile, its biggest competitor Ola Electric earlier recorded a total consolidated loss of seven eighty-four point one five crore for the financial year twenty twenty-two, तो जो मैंने ऑलरेडी बता दिया। तो हमें दिखने के लिए बहुत अच्छा लगता है कि इलेक्ट्रिक स्कूटर बना रहे हैं, हम उसको यूज़ कर रहे हैं, बट भाई ये सारे लोग लॉसेस में चल रहे हैं। इलेक्ट्रिक स्कूटर जो है ather, वो एक्सपेंस जो है उनके बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। एंड इनका जो पहला था, मतलब फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी one में जो लॉसेस थे वो two twenty three two thirty three crore थे, बट अभी वो बढ़ के थ्री फोर्टी फोर करोड़ हो चुके हैं। And this is very much alarming situation for them, क्योंकि इतना बड़ा लॉस बन रहा है तो क्या करें। तो इसी के लिए अभी आपको बता दूं कि ather energy जो है इनको फिर से इन्वेस्टमेंट मिल रहा है। किसकी तरफ से इन्वेस्टमेंट मिल रहा है नहीं पता, हीरो मोटोकॉर्प की तरफ से फिर से इनको नौ सौ करोड़ का इन्वेस्टमेंट मिल रहा है ather energy को। नौ सौ करोड़। पहले ही हीरो मोटोकॉर्प ने चार सौ बीस करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया था लगभग दो हज़ार सत्रह में। और ather energy की बात करें ना तो ये tarun mehta जी ने फॉर्म किया था एंड स्वप्निल जैन इसके को फाउंडर है। लगभग technology development board under department of science and technology I I T Madras और uh, Srini V Srinivasan I I T alumni, इन्होंने लगभग इनको four point five million rupees दिए थे। मतलब बहुत ही तगड़ा इन्वेस्टमेंट किया था दो हज़ार चौदह में। इनकी कंपनी फाउंड हो चुकी थी दो हज़ार तेरह में ather energy की। ola तो अभी अभी आई, पर उन्होंने स्मार्ट मूव किया कि उन्होंने एटरगो नाम का डच ब्रांड ही उठा लिया। तो अभी जाते हैं ather के ऑफिशियल वेबसाइट पे और जान लेते हैं कि ather energy कौन कौन से प्रोडक्ट दे रही है। तो ather energy का पहला जो प्रोडक्ट था वो जो बहुत चल रहा था, that was Ather four fifty X, and if you know it is amazing product, बहुत ही तगड़ा प्रोडक्ट है। I am not about doubtful, any single doubt नहीं है मेरे दिमाग में एक प्रोडक्ट कैसा है, बट अब ये दो कैटेगरीज में आपको मिलता है, ये जानना इंपॉर्टेंट है। Ather four fifty X two point nine kilowatt hour का बैटरी पैक एक सौ ग्यारह किलोमीटर का रेंज देता है और three point seven kilowatt hour का बैटरी पैक एक सौ पचास किलोमीटर का A R A certified range दे देता है। मतलब दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर की लगभग रेंज आपको मिल जाएगी हंड्रेड किलोमीटर से ज़्यादा। बात करें तो दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर पे अगर ट्रू रेंज है एक सौ दस किलोमीटर की आपको three point seven kilowatt hour में मिल जाएगी और जो टू पॉइंट नाइन जो छोटा भाई है उसमें नब्बे किलोमीटर की रेंज मिल जाएगी, मतलब बीस किलोमीटर के रेंज का डिफरेंस है। एंड इनका जो स्मार्ट कीज है ना, फीचर्स है ना, वो सारे अपडेट हो चुके हैं। कीज जो होती है ना, जो इंडिकेटर है या हॉर्न है या आपको इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर पे कुछ करना है, तो ये सारी चीज़ें उन्होंने अपडेट कर दी है। तो इसमें ट्रिप प्लानर मिल जाएगा, पुश नोटिफिकेशन मिल जाएंगे, बहुत सारी चीज़ें मिलेगी, पर इसलिए आपको इनका प्रो पैक लेना पड़ेगा। बात करें एक्सेलरेशन की, बहुत तगड़ा है, नाइंटी के एम पी एच का टॉप इसमें टॉप स्पीड है, थ्री पॉइंट थ्री सेकंड्स में जीरो टू फोर्टी कर देता है, जो Ola S one Pro Gen two सिर्फ टू पॉइंट सिक्स सेकंड में कर देता है। बहुत ही तगड़े इलेक्ट्रिक स्कूटर है, बट फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये लॉसेस में है क्योंकि भाई इजी नहीं है इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चर करना और वो लोगों तक पहुंचाना, उसमें इतने सारी फीचर्स डालना। हमें क्या लगता है भाई बना दिया इलेक्ट्रिक स्कूटर बेच दिया, but it takes a lot of efforts. बात करें मोटर की तो six point four kilowatt peak power वाला P M S M motor इसमें मिल जाता है और जो बैटरी है वो भी इनका कंप्लीटली वाटरप्रूफ है, जैसे मोटर वाटरप्रूफ है। और बाकी की चीज़ें मैं ज़्यादा इस पर एक्सप्लेन नहीं करना चाहता, बट इन्होंने तगड़े इलेक्ट्रिक स्कूटर्स बनाए हैं। इसमें Snapdragon two one two quad core one point three gigahertz का आपको प्रोसेसर मिल जाता है, टू जी बी का रैम मिल जाता है, सिक्सटीन जी बी का स्टोरेज मिल जाता है, water resistance I P sixty five rated इनका डिस्प्ले है, ब्लूटूथ फोर पॉइंट टू मिल जाता है, फोर जी कनेक्टिविटी मिल जाता है एंड इसके साथ ये सर्विस भी अच्छी देने की कोशिश कर रहे हैं। क्या आपने ather या ola electric scooter लिया है? आप कौन से शहर से हो? क्या आपको सर्विस अच्छी मिलती है? प्लीज़ नीचे कमेंट्स में डालना। आपके जो कमेंट्स है वो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके कमेंट्स के ऊपर मैं हमेशा वीडियो बनाने की कोशिश करता हूं। तो गाइज आपके जो भी सवाल है वो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो। तो इसमें आपको पार्क असिस्ट मिल जाता है, ऑटो हिल होल्ड मिल जाता है, ट्वेंटी टू लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है जाता है। ये सारी दिखाने की बातें हो गई, बट मैंने थंबनेल में क्या डाला है, ola और ather का सच। और यही सच है कि ये दोनों इलेक्ट्रिक व्हीकल की कंपनी जो है ये बहुत ही negative what you can say लॉसेस में बहुत चल रही है एंड मुझे लगता है I hope कि they will overcome this losses by any means. बहुत ही जल्दी ओवरकम करना चाहिए दोनों के तगड़े जो लॉसेस है। आ, मुझे लगता है कि हम सारे लोगों ने इनको अभी तक सपोर्ट किया है, अभी आगे भी सपोर्ट करते रहने चाहिए, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडस्ट्री में इन्होंने रिवोल्यूशन लाया है ather और ola ने। तो आपको क्या लगता है ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बोलना। Thank you so much guys for watching this video till end. मिलेंगे गाइस हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।